हेलो फ्रेंज स्वागत है आपका उन्रतीव क्रेंज में तो फ्रेंज आज हम बंदरबान बनाने वाले हैं जो कि मार्केट में बहुत ही कोस्ली मिलता है और उसको हम घर पर बनाने वाले हैं तो step by step हम पताएंगे आज अपनी वीडियो में वीडियो गुलास तक जरूर देख थे वी फेस्टिवल के लिए बना सकते हैं अगर आप हमाया चैनल को सब्सक्राइब चैनल पर एक पास बिजिद जरूर करेए तो घड़र लिए यहां पर मैंने बहुत सारे पश्लास ले अलग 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 में आप देख सकते हैं जिनके साइज भी अलग है और लेट भी यहां पर यूज करेंगे बागी कि जो यह है इसको हम अलग कर देंगे तो मैं यहां पर इसको अलग कर देती हूं कट करके और यह वाले फ्लास ऐसे आसानी से निकल जाएंगे तो इन्हें हम इस तरह से निकाल देंगे निकानने के बाद इसको हम फेकेंगे, नहीं साइड में रखतेंगे, क्योंकि इसका justus र्वार mêmeखे यहांपर मैने रवर role सीट करिए, यह काफी पतली है, इसको हम थिक करेंगे और इसको मैने लिया यहाँ टो सब करने के लिए इन सब को paste करें इसका base तयार कर लेंगे तो यहां पर मैं इसको एक एक करके paste कर दोंगे फिर इसके ऊपर हम एक और white color वाली rubber लगा देंगे यहां पर जो मैंने rubber वाली sheet यूज किये कि यह मुझे बड़ी जवाट करके मिली है और आप इसके लिए कोई और भी material यूज कर सकते हैं इसे ठेक करने के लिए तो चलिए फिर इसका एक base तयार हो गया है यह काफी थेक हो गया है अब इसके बाद हम आगे का काम करते हैं यहां पर मैं जितनी भी इसकी लेंदे इसको four parts में divide कर देंगे तो यहां पर मैंने nine inches पर इसको रखा है यहां पर हम मोटे वाले पर लेंगे वन बाई वन हम पर को इंसर्ट करेंगे और जितना भी आपको जो नीचे वाली लड़ी है लू चाहिए आप उतने पर इसमें डालने तो मैंने यहां पर 20 लिए हैं लिकन आप मुझे कम लग रहे हैं यह तो अभी हम इसमें 10 और आट कर दूंगे और इसके बार फिर से हम साइम प्रॉसेस करेंगे और आप भीन तकते हैं फूर योश्य writing licht प्ररूसेस करेंगे हम जोром यह को हम से प्रॉसेस करेंगे कि तो यहां पर इसका सज्वार ही है तो यह आया है हमारे 35 है है इसको हम थोड़ा सा छोटा रखेंगे पहली वाली लड़ी से, मैं या फर नॉट टाई करके आपको एक बार दिखा देती हूँ, ये इस तरह से आएगा, तो इसको मैं फटाबट से तैयार कर लेती हूँ, फिर हम इसको पेस्ट कर देंगे, इसको हमने उल्टा कर लिया है, उल्टी तरफ हम इसको पेस्ट कर रहे हैं, मार्किंग करने से हमारा जो गैप है, वो प्रॉपर आएगा, और जो डीव थी, और ये बंच है चोटे वाले, इसको हम थोड़ी थोड़ी दूर के रस्तार से पेस्ट कर देंगे, इसको मैंने सीधा कर लिया, अब हम सीधी तरफ इसको पेस्ट कर रहे हैं, और जितनी भी प्लास हैं, उसको हम वन बाई वन इसमें पेस्ट करेंगे, और यहाँ पर मैं अच्छे से इसमें ग्लू कर दूँँगी, जिससे कि यह अच्छे से पेस्ट हो जाए, निकले नहीं, जहाँ पर भी जगए खाली लगेगी, तो यहाँ पर इसको इस तरफ से फिल कर देंगे, और इसी तरफ से हमारा बंदर्मान कम्प्लीट हो जाएगा, तो फटाबर्स से हम इसको वन बाई वन सारे फ्लास बगा के, मैं इसको आपको दिखाती हूँ, तो फ्रिंस पर से आपको एक बार याद दिला रिती हूँ, अगर आप हमारी चैनल पर न्यू है तो प्लीज चैनल पर एक बार विजट जरूर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे कि जब भी मैं नई वीडियो दालू तो उसका नाटिफिकेशन आप लोगों को ज़रूर मिले, मैंने इसमें लिए सारे फ्लास लिए हैं और सारे फ्लास लाइट और डार कॉंबिनेशन के हैं, यह बहुत लगने वाला है, तो आप तयार है, यह मेरा पहला ओडर है, इसको मैंने ओडर पर तयार किया है, तो मैं चाहते हैं इसको अच्छे से अच्छा बनाऊं, जिससे की सब लोगों को बहुत पसंद आए, आप लोगों को कैसा लगा, मैं यह कमेंट करके ज़रूर बताएं, अब भी हम इसको उल्टा करके यहां पर इसको लटकाने के लिए त्रेड लगा देते हैं, त्रेड भी मैंने अच्छा बलाई यूज किया है, और यहां यह काफी है भी है, तो इसलिए मैंने दो लगाया है, और दूसरे साइड भी हम ऐसे ही लगाएंगे, तो यह तैयार हो चुगा है, तो आप इस तरह से ओरडर पर भी बना सकते हैं, घर पर रहकर काम कर सकते हैं, अपने लिए भी बना सकते हैं, और जिसको भी और में मुझे बाबा और थां दांक यू